मृत्यू के उपरांथ क्या? मरने के बाद क्या होता है? एक बार बुद्ध से मलुक्य पुत्र ने पूछा भगवन आपने आज तक यह नहीं बताया कि मृत्यू के उपरांथ क्या होता है? उसकी बात सुनकर बुद्ध मुस्कुराए फिर उन्होंने उससे पूछा पहले मेरी एक बात का जबाव दो अगर कोई व्यक्ति कहीं जा रहा हो और अचानक कहीं से आकर उसके शरीर में एक विश्बुझा बान घुस जाए तो उसे क्या करना चाहिए? पहले शरीर में घुसे बान को हटाना ठीक रहेगा या फिर देखना की बान किधर से आया है और किसे लक्षे कर मारा गया है मलुक्य पुत्र ने कहा पहले तो शरीर में घुसे बान को तुरंट निकालना चाहिए अन्यथा विश्पूरे शरीर में फैल जाएगा बुद्ध ने कहा बिलकुल ठीक कहा तुमने अब यह बताओ की पहले इस जीवन के दुखों के निवारण का उपाय किया जाए या मृत्यू की बात की बातों के बारे में सोचा जाए मलुक्य पुत्र अब समझ चुका था और उसकी जिग्यासा शान्त हो गई